Uttarakhand से नेता प्रतिपक्ष इंदिरा हृदयेश इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। मैम, देखा जाए तो अंतरिम अध्यक्ष की घोषणा हो चुकी है। लगातार अटकलें थी कि इस बार का जो अध्यक्ष होगा वो गांधी परिवार के बाहर से होगा, लेकिन एक बार फिर गांधी परिवार की एंट्री होती है और अंतरिम अध्यक्ष के तौर पर सोनिया गांधी को चुना जाता है।
देखिए, सोनिया गांधी ने इसे स्वीकार किया इस पद को, ये बहुत सौभाग्य है कांग्रेस के लिए। वैसे भी वो सदैव शुभ रही हैं और उसके अलावा आपने देखा वो पूरे समय पार्लियामेंट में बैठी रहती हैं और बहस में पूरी तरह से बहस को सुनती हैं और हिंदुस्तान की राजनीति, खासकर कांग्रेस का नेतृत्व करने की उनकी क्षमता बड़ी गजब की है। दस साल तक लगातार मनमोहन सिंह भी प्रधानमंत्री रहे, तो सोनिया गांधी के बनने से हम लोग बहुत खुश हैं। अब चूँकि उन्होंने स्वतः अपने स्वास्थ्य कारणों से, अन्य कारणों से नहीं बनना चाहा और राहुल गांधी जी ने जब ये मन बना लिया कि अब वो दोबारा नहीं बैठेंगे तो उन्होंने इस पद को स्वीकार किया। बहुत अच्छा हुआ, कांग्रेस जन बहुत खुश हैं और उनके आने से कुछ शुभ कार्य भी होंगे। वो काफ़ी बारीकी से, गंभीरता से कागज़ के कलम लेके लिखती रहती हैं, सबसे मिलती हैं। अधिकतर प्रमुख नेताओं को वो पूरे देश भर के जानती हैं।
एक आखिरी सवाल, क्या लगता है राहुल गांधी के काम में कमी रही? यही कारण था कि कई राज्यों में जो है आपकी सरकारें जो है स्थिति नहीं बना पाई, यही कारण है कि सोनिया गांधी को एक बार फिर से उम्मीद जताई और कम किया, और इस बार क्या लगता है कि स्थिति बेहतर होगी?
देखिए, ऐसा नहीं है, राहुल गांधी ने बड़ी मेहनत की, जितनी मेहनत वो कर सकते थे अपनी शारीरिक, मानसिक और सभी ढंग से उन्होंने मेहनत की। अब हार हुई तो उन्हें लगा कि मुझे इसकी नैतिक जिम्मेदारी लेनी चाहिए, ऐसा उनकी सोच है, हमारी सोच नहीं थी। और उन्होंने उसके आधार पर मन बना लिया कि जब मैंने एक बार छोड़ दिया तो फिलहाल मैं नहीं बनूंगा। ये बहुत हम लोगों के ऊपर बहुत ही हम लोग खुश हैं कि सोनिया गांधी जी ने इस पद को पुनः स्वीकार कर लिया।
शुक्रिया मैम, R9 TV से खास बात करने के लिए। कैमरा पर्सन रागिब के साथ मैं Bhawna, R9 TV Delhi.